Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम जीएसटी के अंदर Advance Receipt के कॉन्सेप्ट को समझेंगे। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि जीएसटी के अंदर Advance Receipt क्या होता है, जीएसटी के अंदर Advance Receipt कितने तरह का होता है और साथ ही tally के अंदर हम Advance Receipt के एंट्री को किस तरह से करेंगे। तो इस वीडियो में हम ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको स्टेप बाय स्टेप देंगे, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसे कर लीजिए। आप यहाँ पर रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही यहाँ पे बनी बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको हमारे चैनल पे आई tally, ईवे बिल और जीएसटी से रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो की अपडेट नोटिफिकेशन के थ्रू मिलती रहेगी। तो आइए आज के टॉपिक को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम tally सॉफ्टवेयर में आ चुके हैं और यहाँ पे हम Advance Receipt की एंट्री करने से पहले सबसे पहले एक न्यू कंपनी को क्रिएट कर लेते हैं, जिसके अंदर हम अपनी जीएसटी की डिटेल और Advance Receipt के फीचर को ऑन करेंगे और उसके बाद ही हम अपनी Advance Receipt की एंट्री को कर पाएंगे। तो tally में न्यू कंपनी को क्रिएट करने के लिए आप कंपनी इन्फो में रहते हुए यहाँ से क्रिएट कंपनी में आ जाइए, जिसकी शॉर्टकट की है सी, और यहाँ पे हम एग्जाम्पल के लिए Advance Receipt नाम से एक न्यू कंपनी को क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पे आप अपना स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए और पिन कोड। ध्यान रहे जो हम यहाँ पे Advance Receipt की एंट्री आपको कर रहे हैं वो हम जीएसटी के साथ ही करके दिखाएंगे। तो यहाँ पे आप अपना स्टेट और पिन कोड ध्यान से सेलेक्ट कीजिएगा, क्योंकि इसके बिना आपका जीएसटी एप्लीकेबल नहीं होगा। तो यहाँ पे हम एक न्यू कंपनी को क्रिएट कर चुके हैं Advance Receipt नाम से। अब इसके अंदर हमारा नेक्स्ट स्टेप होता है कि इसके अंदर हम अपनी जीएसटी की डिटेल डालें और Advance Receipt के फीचर को ऑन करें। तो अपनी जीएसटी की डिटेल को डालने के लिए आप गेटअप ऑफ tally में रहते हुए एफ इलेवन की प्रेस कर दीजिए और यहाँ से एफ थ्री की प्रेस कर दीजिए। अब इसके अंदर हमारे को सबसे पहला एक ऑप्शन शो हो रहा होगा enable goods and service tax G S T, और उसके बाद हमको सेकंड ऑप्शन शो हो रहा होगा सेट अल्टर जीएसटी डिटेल। यहाँ से हमें इन दोनों ऑप्शन को येस करना होगा। इसे येस करते ही हमारे सामने जीएसटी डिटेल की एक विंडो ओपन हो जाएगी, जिसमें हमें अपनी सारी जीएसटी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन डालनी होगी, जिसमें हमारा स्टेट, रजिस्ट्रेशन टाइप रेगुलर और यहाँ पे हमारा जीएसटी नंबर। जीएसटी नंबर डालने के बाद हमें नीचे यहाँ पे एक ऑप्शन शो हो रहा होगा enable tax liability on advance receipt. यहाँ से आप इसको भी येस करना होगा। जब तक आप इस फीचर को येस नहीं करेंगे आपकी Advance Receipt की एंट्री भी नहीं होगी। इसे येस करने के बाद सिंपल आप जीएसटी डिटेल वाली विंडो को एक्सेप्ट करा दीजिए और यहाँ से इस विंडो को भी कंट्रोल ए से एक्सेप्ट करा दीजिए। तो यहाँ पे हम एक न्यू कंपनी को क्रिएट कर चुके हैं और अपनी जीएसटी और Advance Receipt के फीचर को भी ऑन कर चुके हैं। अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप है कि हम अपने कुछ लेजर और यहाँ से आइटम्स को क्रिएट कर लें।
तो tally में लेजर्स को क्रिएट करने के लिए आप गेटवे ऑफ tally में रहते हुए अकाउंटिंग इन्फो में आ जाइए, यहाँ से लेजर्स में आ जाइए और न्यू लेजर को क्रिएट करने के लिए क्रिएट पे क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पे आपके सामने लेजर क्रिएशन की विंडो ओपन हो चुकी है। अब यहाँ पे हम अपने कुछ लेजर्स को क्रिएट करेंगे जिसके अंदर हमारी पार्टी का लेजर, टैक्स लेजर, बैंक का लेजर और साथ में हम एक सर्विस के लेजर को भी क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक पार्टी के लेजर को क्रिएट कर लेते हैं। Poona mart cloth house, under में हमारे सन्ड्री डेटर होंगे। अब इसी तरह यहाँ पे maintain balance bill by bill को यहाँ पे येस रखिए और इसी तरह यहाँ पे इनकी सारी इन्फॉर्मेशन डालते हुए रजिस्ट्रेशन टाइप में रेगुलर लेते हुए यहाँ पे इनका जीएसटी नंबर डाल दीजिए और इसको एक्सेप्ट करा दीजिए। तो यहाँ पे अपनी एक पार्टी के लेजर को क्रिएट कर चुके हैं। अब इसके बाद हम अपने कुछ टैक्स के लेजर को क्रिएट कर लेते हैं। Output C G S T at the rate two point five percent, under ये हमारे ड्यूटी एंड टैक्सेस के अंदर आएगा और type of duty and taxes के अंदर ये हमारे लिए जीएसटी है और साथ ही में टैक्स टाइप में क्योंकि सीजीएसटी है तो सेंट्रल टैक्स है और इसको कंट्रोल ए से एक्सेप्ट करा दीजिए। अब इसी तरह यहाँ पे output S G S T at the rate two point five percent, under duty and taxes, G S T और स्टेट टैक्स, और इसको भी एक्सेप्ट करा दीजिए। तो यहाँ पे हम अपने टैक्स के लेजर को भी क्रिएट कर चुके हैं। अब इसके बाद हम सिंपल एक अपने बैंक के लेजर को क्रिएट कर लेते हैं, एस बी आई बैंक, ये अंडर हमारे बैंक अकाउंट आएगा और यहाँ पे अपने बैंक की सारी डिटेल डालते हुए इसको भी यहाँ से एक्सेप्ट करा दीजिए। अब इसी तरह यहाँ पे हम एक सर्विस के लेजर को भी क्रिएट कर लेते हैं, सिंपल एडवर्टाइजमेंट सर्विस, अंडर ये हमारे इनडायरेक्ट इनकम हो गई। अब यहाँ पे हम सर्विस के लेजर को क्यों क्रिएट कर रहे हैं ये हम आपको आगे बताएंगे। तो यहाँ पे इसको सिंपल यहाँ पे टाइप ऑफ सप्लाई में सर्विस लेते हुए यहाँ से इसको एक्सेप्ट करा दीजिए। तो यहाँ पे हम अपने बेसिक सारे लेजर को क्रिएट कर चुके हैं जिनको आप यहाँ पे लेजर्स के अंदर अल्टर में आके देख चुके हैं, जिसके अंदर हमारे एक पार्टी का ledger, tax ledger, service ledger और साथ में बैंक का लेजर भी हम क्रिएट कर चुके हैं। अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप है कि हम अपने कुछ आइटम्स को क्रिएट कर लें कि हम किन आइटम्स के अंदर अपने बिजनेस को करते हैं। तो tally के अंदर आइटम्स को क्रिएट करने के लिए आप गेटवे ऑफ tally में आते हुए इन्वेंट्री इन्फो में आ जाइए और यहाँ से स्टॉक आइटम में आ जाइए, क्रिएट पे क्लिक कर दीजिए। तो सिंपल हम यहाँ पे एक आइटम को क्रिएट कर लेते हैं, मैन शर्ट। यूनिट के अंदर ये हमारे लिए मीटर्स है। अब इसी तरह यहाँ पे जीएसटी एप्लीकेबल को एप्लीकेबल रखते हुए सेट अल्टर जीएसटी इसको भी येस कर दीजिए। क्योंकि ये क्लोथ है तो डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे इसके फैब्रिक डाल दीजिए, एच एस एन कोड। इसी तरह यहाँ पे टैक्सेबिलिटी में टैक्सेबल लेते हुए यहाँ पे टैक्स रेट में फाइव परसेंट डाल दीजिए। ऑटोमेटिक ये two point five percent two point five percent C G S T और एस जी एस टी हो जाएगा। सिंपल इसको यहाँ पे गुड्स लेते हुए एक्सेप्ट करा दीजिए।
तो यहाँ पे हम अपनी सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन डाल चुके हैं, कंपनी को क्रिएट कर चुके हैं, साथ ही अपनी आइटम्स और लेजर को क्रिएट कर चुके हैं। अब इसके बाद जो हमारा मेन स्टेप है, हम Advance Receipt के एंट्री को करके दिखाते हैं। इससे पहले हम आपको बता दें कि हमारी Advance Receipt तीन तरह की होती है। सबसे पहले हमारी होती है सेम मंथ, उसके बाद हमारी सेकंड होती है नेक्स्ट मंथ और तीसरी होती है advance receipt cancellation. Same month में क्या होता है कि हमने जिस मंथ एडवांस लिया उसी मंथ आप अपने एडवांस को एडजस्ट कर लें। नेक्स्ट मंथ में होता है कि हमने एक मंथ में एडवांस रिसीव किया लेकिन हम उसकी एडजस्टमेंट नेक्स्ट मंथ में करें। और तीसरा तरह का होता है Advance Receipt Cancellation. कहीं पर क्या होता है कि हम अपनी पार्टी से एडवांस रिसीव कर लेते हैं लेकिन किसी वजह से वो अपने ऑर्डर को कैंसिल कर देते हैं, तो हमें उनके एडवांस रिसीव को वापस भी करना होता है या उसको कैंसिल करना होता है। तो आइए स्टेप बाय स्टेप इन तीनों तरह के Advance Receipt को देखते हैं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा। तो अब हम यहाँ पे सबसे पहले पहले तरह के Advance Receipt की एंट्री करेंगे जो हमारा सेम मंथ एडवांस एडजस्टमेंट है, जिसके अंदर हम जिस मंथ में एडवांस को रिसीव करेंगे उसी मंथ हम उस एडवांस की एडजस्टमेंट को भी कर देंगे। तो tally में Advance Receipt की एंट्री करने के लिए आप गेटवे ऑफ tally में रहते हुए अकाउंटिंग वाउचर में आ जाइए, जिसकी शॉर्टकट की है वी। अब इसी तरह आप यहाँ पे रिसिप्ट्स के वाउचर में आ जाइए, जिसकी शॉर्टकट की है एफ सिक्स। अभी हमारे सामने यहाँ पे नॉर्मल रिसिप्ट्स वाउचर ओपन हुआ हुआ है, लेकिन हम यहाँ पे Advance Receipt की एंट्री कर रहे हैं तो उसके लिए हमें Advance Receipt के फीचर को भी ऑन करना होगा। तो उसके लिए आप रिसिप्ट्स वाउचर में रहते हुए अपने कीबोर्ड से ओल्ड प्लस एन टाइप कर दीजिए, जिससे आपके सामने नेचर ऑफ रिसिप्ट की विंडो ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पे आपको दो ऑप्शन शो हो रहे हैं, Advance Receipt और दूसरा रिफंड ऑफ एडवांस पेमेंट। तो यहाँ से आप सिंपल Advance Receipt पे एंटर प्रेस कर दीजिए और आप यहाँ पे ऊपर देखेंगे कि हमारे को Advance Receipt का वाउचर ओपन हो चुका है। अब सिंपल सबसे पहले यहाँ पे आप अपनी डेट सेलेक्ट कर लीजिए और सेकंड यहाँ पे आप अकाउंट में अपना एक अकाउंट सेलेक्ट कर लीजिए कि किसके थ्रू आप यहाँ पे एडवांस को रिसीव कर रहे हैं, कैश या बैंक। हम यहाँ पे बैंक डाल देते हैं। अब पर्टिकुलर्स में आप यहाँ पे उस पार्टी का नाम डाल दीजिए जिससे आप एडवांस को रिसीव कर रहे हैं। एंटर करते ही Advance Receipt की डिटेल आपके सामने शो हो जाएगी, जिसके अंदर हमें यहाँ पे अपनी सारी डिटेल डालनी होगी कि जिस पार्टी से हमने एडवांस रिसीव किया उसको हम क्या सेल कर रहे हैं। आप यहाँ पे देखेंगे लिस्ट ऑफ स्टॉक आइटम में आपको आपकी सारी स्टॉक आइटम शो हो जाएंगी, लेकिन हमें यहाँ पे किसी तरह की कोई सर्विस शो नहीं हो रही। जब हमने लेजर्स को क्रिएट किया था तो वहाँ पे हमने एक लेजर को भी तो वहाँ पे हमने एक सर्विस के लेजर को भी क्रिएट किया था, लेकिन हमें यहाँ पे किसी तरह का कोई सर्विस का लेजर शो नहीं हो रहा। इसीलिए हमने वहाँ पे आपको एक सर्विस का लेजर शो करके दिखाया था कि अगर आप किसी सर्विस के अंदर कोई बिजनेस करते हैं और उसमें आपको एडवांस रिसीव करना हो तो आप किस तरह से वहाँ पे एडवांस रिसीव की एंट्री करेंगे। तो सर्विसेज को लाने के लिए आप अपने कीबोर्ड से ओल्ड प्लस एल टाइप कर दीजिए, तो आप यहाँ पे देखेंगे लिस्ट ऑफ लेजर में आपको यहाँ पे सर्विस शो हो जाएगी, एडवर्टाइजमेंट सर्विस। लेकिन हमारे केस में हम यहाँ पे आइटम्स के अंदर बिजनेस कर रहे हैं, तो आप आपसे दोबारा से ओल्ड प्लस एल टाइप कर दीजिए, तो आप यहाँ पे देखेंगे लिस्ट ऑफ स्टॉक आइटम्स आपको शो हो जाएंगी। सिंपल यहाँ पर्टिकुलर में मैन शर्ट ले लीजिए।
अब एडवांस अमाउंट में हमें यहाँ पे टोटल अमाउंट लेना है। टोटल अमाउंट यानी हमारा टैक्सेबल प्लस टैक्स अमाउंट। तो हमारे केस में यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड है, हम ट्वेंटी थाउजेंड का एडवांस रिसीव कर चुके हैं, जिसके अंदर हमारी टैक्सेबल वैल्यू और प्लस टैक्स इंक्लूड है। सिंपल यहाँ से आप इसको एक्सेप्ट करा दीजिए। अब एक्सेप्ट कराने से पहले बिल वाइज डिटेल के अंदर आप ध्यान रहे, यहाँ पे आपको एडवांस ही लेना है। यहाँ पे आपको अगेंस्ट रेफरेंस, न्यू रेफरेंस या ओन अकाउंट ना लेते हुए एडवांस ही लेना है। अगर यहाँ पे आप एडवांस नहीं लेंगे तब की एडवांस रिसीप्ट का सही इफेक्ट नहीं हो पाएगा। सिंपल यहाँ से आप इसको एडवांस लेते हुए इस एंट्री को एक्सेप्ट करा दीजिए। तो यहाँ पे हमारी एडवांस रिसीप्ट की एंट्री हो चुकी है। आइए एक बार इसको जीएसटी के अंदर भी देख लेते हैं। Display report G S T G S T R one. G S T R one के अंदर आपको नीचे एडवांस रिसीप्ट में एक ऑप्शन शो हो रहा होगा अमाउंट अनएडजस्टेड अगेंस्ट सप्लाई, जिसके अंदर हमें ट्वेंटी थाउजेंड शो हो रहा है। तो अब यहाँ पे देखेंगे अनएडजस्टेड एडवांस हमारे यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड शो हो रहा है। हमने किसी तरह की कोई लायबिलिटी अभी बुक नहीं की है और balance liability to be booked के अंदर हमें ट्वेंटी थाउजेंड शो हो रहा है। यानी अभी हम बीस हज़ार रुपये का एडवांस रिसीव कर चुके हैं और इसकी अभी हमने एडजस्टमेंट नहीं की है। तो आइए सबसे पहले हम यहाँ पे एक सेल की एंट्री कर लेते हैं, क्योंकि अभी ये जो हम कर रहे हैं वो है सेम मंथ एडवांस एडजस्टमेंट, यानी जिस मंथ हमने एडवांस लिया है उसी मंथ हम उस एडवांस की एडजस्टमेंट भी कर देंगे। तो सेल की एंट्री करने के लिए आप गेटवे ऑफ tally में रहते हुए अकाउंटिंग वाउचर में आ जाइए और सेल के लिए एफ एट की प्रेस कर दीजिए। सिंपल यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे अपना एक इनवॉइस डेट डाल दीजिए, दो अप्रैल डाल देते हैं यहाँ पे। पार्टीज अकाउंट नेम में आप पूना मार्ट ले लीजिए। अब इसी तरह यहाँ पे सेल के लेजर में sale at the rate five percent, tax classification detail में टैक्स सेल हमारी टैक्सेबल है। अब नेम ऑफ आइटम में man cloth, quantity ten, rate rate दो हज़ार। यहाँ पे बीस हज़ार का हमारा टैक्सेबल वैल्यू बन चुकी है, लेकिन अभी इसके अंदर हमारे सी जी एस टी और S G S T include नहीं हुए हैं, तो output C G S T, output S G S T. तो अब यहाँ पे देखेंगे कि हमने बीस हज़ार का एडवांस रिसीव किया था, लेकिन जो हमारा इनवॉइस है वो इक्कीस हज़ार का बन रहा है। तो ऐसे केस में क्या होगा कि जो हमने बीस हज़ार का एडवांस रिसीव किया वो इससे एडजस्ट हो जाएगा और बाकी एक हज़ार रुपये का हमें गवर्नमेंट को भी टैक्स पे करना होगा। तो जैसे ही आप एंट्री करेंगे बिल बाय बिल डिटेल में सबसे पहले यहाँ पे अगेंस्ट रेफरेंस ले लीजिए। अगेंस्ट रेफरेंस में आप देखेंगे यहाँ पे हमारा पहले से एक पेंडिंग बिल है जिसमें हमने बीस हज़ार रुपये का एडवांस रिसीव किया था, इसको आप एंटर कर दीजिए ट्वेंटी थाउजेंड। अब इसी तरह जो हमारा बचा हुआ एक हज़ार है उसको हम न्यू रेफरेंस के अंदर ले लेते हैं। न्यू न्यू रेफरेंस में लेते हुए सिंपल अब इसको ऐसे एक्सेप्ट करा दीजिए। तो आइए एक बार दोबारा से जीएसटी की डिटेल देख लेते हैं। Display report G S T G S T R one.
तो आप यहाँ पे देखेंगे बी टू बी इनवॉइस में हमने यहाँ पे एक एंट्री करी है, बीस हज़ार रुपये हमारी टैक्सेबल वैल्यू है और एक हज़ार रुपये का हमें इस पर अभी टैक्स पे करना है। तो आइए एक बार यहाँ से हम बैलेंस शीट भी देख लेते हैं। ओल्ट ए से आप देखेंगे तो आप ड्यूटी एंड टैक्सेस में देखेंगे एक हज़ार रुपये की भी हमारी ड्यूटी एंड टैक्सेस हम पर शो हो रही है। तो जो हमारा बीस हज़ार था, बीस हज़ार हमारा एडवांस में एडजस्ट हो गया और बचा हुए एक हज़ार की भी हमने पेमेंट करनी है। तो आइए सिंपल यहाँ से हम इसकी पेमेंट भी कर लेते हैं। तो पेमेंट करने के लिए आप गेटवे ऑफ tally में रहते हुए अकाउंटिंग वाउचर में आ जाइए और पेमेंट के लिए एफ फाइव की प्रेस कर दीजिए। अकाउंट में यहाँ पे आप एस बी आई ले लीजिए। सिंपल यहाँ पे आउटपुट सी जी एस टी पाँच सौ और आउटपुट एस जी एस टी पाँच सौ और इसको एक्सेप्ट करा दीजिए। एक्सेप्ट कराते आप दोबारा बैलेंस शीट में आ जाइए और यहाँ से इसको डिटेल में देखने के लिए ओल्ट एफ वन से आप देखेंगे कि ड्यूटी एंड टैक्सेस में हमें कुछ भी शो नहीं हो रहा। तो यहाँ पे जो हमारी एक हज़ार रुपये की ड्यूटी एंड टैक्सेस में हमारे को शो हो रहा था, हमने उसकी भी पेमेंट कर दी है। तो आइए एक बार दोबारा से हम यहाँ पे GST की डिटेल देख लेते हैं। यहाँ से report G S T G S T R one. तो G S T R one में आप यहाँ पे देखेंगे बी टू बी इनवॉइस के अंदर हमारी इक्कीस हज़ार रुपये का एक इनवॉइस था जिसके अंदर बीस हज़ार की हमारी टैक्सेबल वैल्यू थी और उसमें हमारा टैक्स एक हज़ार रुपये का था। और यहाँ पे एडवांस रिसीव में हमें बीस हज़ार रुपये शो रहे थे, वो बीस हज़ार रुपये हमारे इस बीस हज़ार रुपये से एडजस्ट हो गए और बचे हुए एक हज़ार रुपये की हमने गवर्नमेंट को पेमेंट कर दी। तो ये हमारा सबसे पहला था जिसके अंदर हमारा सेम मंथ एडवांस एडजस्टमेंट था, जिसके अंदर हमने जिस मंथ में एडवांस लिया उसी मंथ हमने उस एडवांस की एडजस्टमेंट भी कर दी। तो आइए देखते हैं कि अब आप एडवांस रिसीव के वाउचर को प्रिंट किस तरह से करेंगे। तो इसके लिए आप गेटवे ऑफ tally में रहते हुए डिस्प्ले में आ जाइए, यहाँ से डे बुक में आ जाइए, ओल्ट एफ टू से यहाँ से आप पीरियड को यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। तो यह हमारी रिसिप्ट्स की एंट्री है। तो इसको प्रिंट करने के लिए आप अपने कीबोर्ड से ओल्ट प्लस पी टाइप कर दीजिए और यहाँ पे आपके सामने वाउचर प्रिंटिंग की विंडो ओपन हो जाएगी। लेकिन आपको एडवांस रिसिप्ट के वाउचर को प्रिंट करने के लिए यहाँ से येस नहीं, इसको नो करना होगा। नो करते ही यहाँ पे आपको एक ऑप्शन शो हो रहा है print GST advance receipt, यहाँ से इसको येस कर दीजिए। येस करते सिंपल है इसको एक्सेप्ट करा दीजिए। ओल्ट जेड से इसको जूम कर दीजिए। तो आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे एडवांस रिसीप्ट का आपका वाउचर शो हो रहा है जिसके अंदर हमारा जीएसटी नंबर, यहाँ पे हमारी आइटम, रेट, इसी तरह यहाँ पे नीचे हमारा टैक्स रेट भी हमारे को शो हो रहे हैं। तो जिसको आप अपनी पार्टी को दे सकते हैं और बाद में इसकी एडजस्टमेंट भी कर सकते हैं। तो I hope आप इस वीडियो में समझ गए होंगे कि किस तरह से आप एट सेम मंथ में एडवांस को रिसीव करेंगे और उसकी एडजस्टमेंट करेंगे। अब इसी के साथ हमारा एक और एडवांस रिसीव होता है जो हमारा नेक्स्ट मंथ एडवांस रिसीव और उसके एडजस्टमेंट होता है, जिसके अंदर हम जिस मंथ में एडवांस को रिसीव करते हैं उसके नेक्स्ट मंथ में उस एडवांस की एडजस्टमेंट करते हैं, जिसके ऊपर हम एक अलग से सेपरेट वीडियो बनाएंगे। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे चैनल पर आपको इसी तरह की जीएसटी, ई वे बिल और tally से रिलेटेड अमेजिंग वीडियोस मिलती रहेंगी। Thanks for watching this video.